Hey guys, welcome back to the channel. बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आ रहे थे, बहुत सारे लोग कमेंट में भी पूछ रहे थे कि 50-50 फार्मूला क्या है। यार 50-50 के बारे में कुछ समझ नहीं आ रहा, क्या है, क्या होगा 50-50 में, ये 50-50 में बैकलॉग पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, हम पास होंगे या फेल होंगे, ये जिनके पहले से बैकलॉग है उनको क्या कंसिडरेशन मिलेगा, या फिर जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके उनको क्या फ़र्क पड़ेगा, और जिनकी एग्ज़ाम हो सकती है फाइनल ईयर की उस पर 50-50 फार्मूला क्या फ़र्क पड़ेगा। इस वीडियो में हम 50-50 फार्मूला की हर एक चीज़ को जानेंगे कि यार 50-50 फार्मूला क्या है और MSBTE ने इसको क्यों अप्रोच ये यूज़ किया है। इस वीडियो में हम सारी चीज़ें जानेंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना तो आपको समझ में आया कि यार 50-50 फार्मूला है क्या। तो देखो यार, सबसे पहले मैं बताता हूँ कि 50-50 जो फार्मूला है वो दो तरीके से यूज़ होने वाला है। पहली चीज़, रिज़ल्ट को डिक्लेयर करने के लिए जो स्टूडेंट को प्रमोट किया गया है, ठीक है, जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट थे उनको प्रमोट किया गया है, तो उसमें 50-50 फार्मूला का यूज़ हुआ है। तो उसमें कैसे इन्होंने यूज़ किया है? 50-50 फार्मूला का मतलब है 50 मार्क्स आपकी कॉलेज देगी और 50 मार्क्स आपकी लास्ट सेमेस्टर के रिजल्ट के ऊपर डिसाइड होगी। अगर हम 50-50 फार्मूला को इग्नोर करते हैं तो पहले क्या था, पहले 30-70 फार्मूला था। अगर आपने ध्यान दिया होगा तो 30 मार्क्स आपकी कॉलेज के हाथ में ऑलरेडी थी, जो हमारी पीटीटी की मार्क्स थी या फिर 10 मार्क्स जो माइक्रो प्रोजेक्ट के होते थे वो कॉलेज के हाथ में थी। कॉलेज वाले इंटरनल लेवल पे ही वो मार्क्स आपके जाते थे 30 आउट ऑफ, ओके, और 70 मार्क्स आपकी थ्योरी पेपर्स होती थी। यहाँ पे क्या डिफरेंस हो गया कि आपकी 50 मार्क्स कॉलेज से जाएगी और 50 मार्क्स आपके लास्ट सेमेस्टर के ऊपर डिसाइड होगी। तो ये है रेगुलर पैटर्न, जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के बच्चे हैं जो रेगुलर एग्जाम दे रहे हैं उन, उनकी रिजल्ट आएगी इस बेसिस पे, वो ये, ये पैटर्न उनके लिए है। दूसरी जो 50-50 फार्मूला है वो किसके लिए है? जो बच्चे फाइनल ईयर के हैं, जो लास्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा थर्ड ईयर के या फिर इंजीनियरिंग फोर्थ ईयर के, उनके लिए कैसे एप्लीकेबल है। बहुत जगह पे ये बातें हो रही है बहुत सारे आर्टिकल्स में कि यार सिलेबस को आधा कर दिया जाएगा, सिलेबस को हाफ कर दिया जाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। सिलेबस को हाफ नहीं किया जाएगा, टाइम को हाफ किया जाएगा। आपकी अगर 3 घंटे की एग्ज़ाम होती थी तो यहाँ पे वन एंड हाफ आवर की एग्ज़ाम होगी, 1.5 घंटे की एग्ज़ाम होगी, 1 घंटे 30 मिनट की एग्ज़ाम होगी हमारी। और इसमें जो 70 मार्क्स की थ्योरी पेपर थी वो आपकी 35 मार्क्स की थ्योरी पेपर होगी, बट सिलेबस कम नहीं किया जाएगा। सिलेबस कम करने की बात अभी कहीं पे भी सामने नहीं आई है। यहाँ पे बात आई है कि आपकी मार्क्स को कम किया जाएगा। अगर आपकी 35 मार्क्स की पेपर आने वाली है तो अब हम ये जानते हैं कि 35 मार्क्स की क्वेश्चन पैटर्न क्या हो सकते हैं। तो देखो यार, पहले 70 मार्क्स की क्वेश्चन जब आती थी तो आपके क्वेश्चन पैटर्न कैसे थे? 2 नंबर के क्वेश्चन, 4 नंबर के क्वेश्चन और 6 नंबर के क्वेश्चन। अब क्या होगा, 2 नंबर के क्वेश्चन को मे भी रिप्लेस कर सकते हैं ये लोग 1 नंबर से, या फिर 6 नंबर के क्वेश्चन को रिप्लेस कर सकते हैं 5 नंबर से, क्योंकि 35 इज़ अ ऑड नंबर। तो यहाँ पे एक तो ऐसा क्वेश्चन आएगा जो ऑड नंबर का होगा, या तो 1 नंबर के क्वेश्चंस को ये दो नंबर के क्वेश्चन को रिप्लेस करके वन मार्क्स क्वेश्चन कर सकते हैं, मे बी एमसीक्यू भी आ सकता है, या फिर जो छः नंबर के क्वेश्चन आते थे हमें वो पाँच नंबर के हो सकते हैं। और छः नंबर के अगर क्वेश्चन आएंगे भी एग्जाम में तो बस एक क्वेश्चन आएगा। अब सपोज करो ये दो क्वेश्चन, पाँच मार्क्स के दो क्वेश्चन आ सकते हैं आपके पेपर में, चार मार्क्स के आपको तीन या चार क्वेश्चन आ सकते हैं, और दो मार्क्स के आपको तीन या चार क्वेश्चन आ सकते हैं। ऐसे करके आपकी थर्टी फाइव मार्क्स की एग्ज़ाम हो सकती है। तो ये है एक थर्ड, थर्ड ईयर वालों के लिए, जो, जो भी फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए थर्टी फाइव मार्क्स की आपकी एग्ज़ाम होगी और उसके बेसिस पे आपको मल्टीप्लाई टू से करके आपकी रिजल्ट आ जाएगी। तो ये है थर्ड ईयर की प्रॉब्लम। थर्ड ईयर की बात करते हैं। अब हम बात करते हैं बैक वालों की, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं कि बैकलॉग में 50-50 फार्मूला लगेगा या नहीं। यूजीसी की जो गाइडलाइन है उसमें साफ-साफ उन्होंने बताया है कि जो बैक की पेपर है वो हंड्रेड परसेंट उसका एग्ज़ाम आपको देना होगा जब कॉलेज खुलेगी। तो, तो इस वजह से मुझे नहीं लगता कि 50-50 फार्मूला बैकलॉग में लगने वाला है। बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूज़न में हैं कि बैकलॉग वाले का एक साल बर्बाद हो जाएगा। तो मैं आपको क्लियरली बताता हूँ इस वीडियो में कि बैकलॉग वाले का साल बर्बाद नहीं होगा, सबको कंसिडरेशन मिलेगा, आप उसके लिए निश्चिंत रहो, आपको अच्छे मार्क्स आएंगे और आपको फेल नहीं किया जाएगा, आपको प्रमोट किया जाएगा। तो ये थी यार 50-50 फार्मूला की कुछ बेसिक्स, जो एक ब्रीफ नॉलेज, क्योंकि अभी कुछ भी चीज़ें कैलकुलेटिव आई नहीं है एमएसबीटी की तरफ से, कोई भी प्रपोजल आया नहीं है, तो इसलिए बहुत सारी चीज़ें अभी डाउट में हैं। खैर आप चैनल पे बने रहो, जैसे ही कुछ अपडेट्स आता है मैं तुरंत अपडेट करूंगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको सारी न्यूज़ तुरंत इंस्टेंट मिलते रहा करे। और डिप्लोमा और इंजीनियरिंग से रिलेटेड कोर्सेज, exam tips के लिए मुझे Instagram पे आप क्वेश्चन भी पूछ सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। Thank you so much for watching this video.